नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं यहाँ पर environment का पार्ट नंबर हो जाएगा अपना तेरह, क्योंकि भाई सौ क्वेश्चन तो हमारे आने ही वाले हैं, ठीक है। और पूरी बुक में बारह सौ ही क्वेश्चन दे रखे हैं। कितने? बारह सौ क्वेश्चन दे रखे हैं। और हमारा पार्ट्स कौन सा है, प्रत्येक पार्ट में हमें कितने देखने को मिलते हैं, पचास क्वेश्चन हम यहाँ पर अटेंड करते हैं, ठीक है। तो ये बीस पार्ट में सारे के सारे आपके कवर हो जाएंगे। तो बात करते हैं बारह सौ क्वेश्चन कोई ज्यादा नहीं है याद करने को, सौ क्वेश्चन तो इसमें से आ ही रहे हैं। इसका मतलब बारह क्वेश्चन को, बारह क्वेश्चनों में से एक क्वेश्चन हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाला है हमारे एग्जाम में, ठीक है। तो ज्यादा नहीं है, बारह सौ क्वेश्चन आराम से इसे हम याद करते हुए चलेंगे। सिर्फ देखना है आपको, मुश्किल से पचास से सौ क्वेश्चन आपको याद करने पड़ेंगे, बाकी सारे के सारे देखते ही देखते आपको याद हो जाएंगे। तो बढ़ते हैं, और जिस किसी को नोट्स चाहिए तो नोट्स कहां मिलेगा भाई, नोट्स मिलेगा हमारी साइट पर W W W paper hacker dot in पर, ठीक है। तो वहां जाके आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, BA Bsc bcom सभी के ऐप भी मिल जाएंगे और नोट्स मिल जाएंगे। ऐप्स फ्री होंगे, नोट्स आपको पे करना पड़ेगा। तो बढ़ते हैं फटाफट, बात करते हैं यहां पर क्वेश्चन नंबर इक्यावन। ये हमारा कौन सा चल रहा था भाई, ये यूनिट नंबर जो चल रहा था, ठीक है, जो यूनिट चल रहा था वो कौन सा चल रहा था भाई, यूनिट यहां पर चल रहा है थर्ड वाला, ठीक है। यूनिट कौन सा ये थर्ड यूनिट हो जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। कौन सा यूनिट होगा भाई, थर्ड यूनिट यहां पर रहने वाला है। बढ़ते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। दे रखा है पर्यावरण अवनयन क्या है, इसका विलोम देखेंगे अवनयन, तो अवनयन का क्या होता है, उन्नयन होता है, है ना, अवनयन उन्नयन। अब आपको क्वेश्चन के जो हमारे ऑप्शन दे रखे हैं उसको देखते हैं। पर्यावरण की गुणवत्ता में ह्रास, पर्यावरण स्थिरता, पर्यावरण अनुकूलता, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पर्यावरण अवनयन क्या है, अवनयन उन्नयन। अवनयन मतलब क्या होता है, किसी चीज में कमी आना, है ना, अवनयन मतलब कमी, और उन्नयन मतलब बड़ा होना, है ना, लाभ होना, प्रॉफिट होना भी कह सकते हैं। तो बात करते हैं पर्यावरण अवनयन क्या है, तो पर्यावरण की गुणवत्ता में ह्रास हो जाएगा, है ना, कमी आएगी तो क्या हो जाएगा, ह्रास। तो पर्यावरण अपने में क्या होता है भाई, वह होता है पर्यावरण की गुणवत्ता में ह्रास। बिल्कुल इजीली था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वायुमंडल में मानव जनित कार्बन डाइऑक्साइड, जो मानव अपने द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित करता है उसकी बात यहां पर कही जा रही है। तो वायुमंडल में मानव जनित कार्बन डाइऑक्साइड के आच्छादन द्वारा भूतल के अग्रोत्तर ऊष्मन कहलाता है। देखो भूतल में, भूमि के तल की बात कर रहा है, भूमि के तल का अग्रोत्तर ऊष्मन मतलब ऊष्मा में वृद्धि जो होती है, अग्रोत्तर होता है ऊष्मा में, तो वो कह रहा है वो क्या कहलाता है, तो आपको बताना है। मेघा मेघाच्छादन कहलाता है, वर्षा, हरित गृह प्रभाव, या फिर हो जाता है एल्विडो। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, तो वायुमंडल में मानव जनित जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसका आच्छादन द्वारा भूतल के अग्रोत्तर ऊष्मन कहलाता है, वह कहलाता है हरित गृह प्रभाव। क्या कहलाता है भाई, हरित गृह प्रभाव कहलाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट की बात करते हैं, याद रखा है हार्मोन घुलनशील होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है भी। बसा में, पानी में, बसा और पानी में, या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा?
तो जो हार्मोन्स होते हैं, है ना, हार्मोन्स कहां से निकलते हैं भी? हमारे शरीर रिलीज करता है, हम बाहर से नहीं लेते हैं, है ना, आपको पता है। तो हार्मोन्स घुलनशील होते हैं, किसमें घुलनशील होंगे भाई? वसा में घुलनशील होंगे, पानी में घुलनशील नहीं होते हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा ए रहने वाला है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है ये, आगे देखते हैं। याद रखें, खाना बनाने वाली गैस में होती है। खाना बनाने वाली गैस होती कौन सी है? तो वह होती है एलपीजी, है ना, आपको पता है कौन सी होती है भाई? एलपीजी होती है, जिसे हम क्या कहते हैं? लिक्विड पेट्रोलियम गैस कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? लिक्विड पेट्रोलियम गैस, इसकी फुल फॉर्म हो जाती है। तो खाना बनाने वाली गैस में होती है, क्या होती है? द्रवित मीथेन बाय एथेन, द्रवित एसिटिलीन, द्रवित प्रोपेन बाय ब्यूटेन, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? खाना बनाने वाली गैस या फिर एलपीजी गैस में क्या होती, कौन कौन सी गैसें होती हैं? अगर बात करते हैं प्राकृतिक गैस, जिसे कहते हैं सीएनजी, है ना, सीएनजी, सीएनजी में मतलब कौन कौन सी गैसें होती हैं यह भी आपको साथ में बताते रहना है, ठीक है, क्योंकि दोनों में से कोई भी आपको यहां पर बन सकता है क्वेश्चन। तो बताइए कौन सा राइट होगा। देखो बात करते हैं एलपीजी, लिक्विड पेट्रोलियम गैस की। तो इसमें जो गैसें होती हैं वह होती हैं अपनी प्रोपेन और ब्यूटेन। कौन सी होती हैं? प्रोपेन और ब्यूटेन होती हैं। अब यहां पर पूछ सकता है क्वेश्चन कि एलपीजी का जो मुख्य गैस है वो कौन सी है? ब्यूटेन है। मुख्य गैस पूछेगा तब, क्योंकि क्वेश्चन यहां से बन सकता है जब क्वेश्चन आया है तब, ठीक है। तो एलपीजी जो है उसकी जो मुख्य घटक होता है वो कौन होती है, कौन सी गैस होती है भाई? ब्यूटेन होती है। इसी प्रकार से सीएनजी है ना, इसको देखिएगा, सॉरी ये है यहां पर तो हमने देख ली सीएनजी होगा ना, यहां पर क्या देख रहे हैं, जीएनपी क्या लिख दिया मैंने, नहीं सीएनजी होगा, ठीक है। कौन सा होगा? सीएनजी होगा। तो सीएनजी में कौन सी होती है ये आपको बताना है, ठीक है। सीएनजी में कौन सी होती है ये आपको बताना है। मुख्य गैस कौन सी मुख्य गैस यहां पर भी आपसे एग्जाम में पूछ सकता है आपके इसमें ही, ठीक है। तो सीएनजी में जो मुख्य गैस होती है वो अपनी कौन सी होती है, वो होती है मीथेन, ठीक है भाई। वो कौन सी होती है? मीथेन। तो मीथेन, एथेन और ब्यूटेन जो होती है वो किसमें देखने को मिलती है? सीएनजी में। और एथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन ये गैसें किसमें देखने को मिलती हैं? एलपीजी में, ठीक है। तो दोनों के दोनों यहां पर आपको कंफर्म हो गया कि सीएनजी में कौन सी? मीथेन, एथेन और प्रोपेन, ठीक है, सॉरी मीथेन, एथेन और प्रोपेन, हाँ यहां पर कौन सी होगी? प्रोपेन।
और यही बात करते हैं सीएनजी में कौन सी होती है। हाँ, सीएनजी में हमने देखा ना, सीएनजी में कौन सी होती है? मीथेन, एथेन और प्रोपेन। और एलपीजी में कौन सी होती है? ये एलपीजी में होती है प्रोपेन, ब्यूटेन और इथेन, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमारी गैसें हो जाती हैं। तो अब बढ़ते हैं आगे की ओर। यहां से क्वेश्चन बहुत बनता है कि सीएनजी की मुख्य घटक है, मुख्य घटक कौन सी गैस है? तो मीथेन है। और एलपीजी की जो खाना बनाने वाली गैस है उसका मुख्य घटक कौन सा होता है? तो ब्यूटेन होता है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं, इसलिए यहां पर थोड़ा सा ज्यादा फोकस किया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बीओडी द्वारा व्यक्त किया जाता है। जो आप बीओडी चेक करते हो पानी के अंदर, वो बात हो रही है कि बीओडी के द्वारा क्या व्यक्त किया जाता है। पहला, जैव संगठीय, जैविक रासायनिक, जैविक ऑक्सीजन डोज या फिर जैविक ऑक्सीजन मांग। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा बताइएगा। बीओडी, बीओडी द्वारा व्यक्त किया जाता है, क्या व्यक्त किया जाता है ये आपको बताना है कि आपके पानी में इतनी बीओडी है, है ना, ये आपके लिए शुद्ध है या फिर नहीं है। तो इस प्रकार से निकालते हैं भाई। तो क्या है, बीओडी जो है, बीओडी द्वारा व्यक्त किया जाता है जैविक ऑक्सीजन मांग। कौन सी? जैविक ऑक्सीजन मांग, कि जंतु के लिए ऑक्सीजन की कितनी मांग है, ये आपके लिए पर्याप्त है या फिर नहीं है, है ना, ये हानिकारक जो पानी है आपके लिए लाभदायक है या फिर नहीं है। तो इस प्रकार से बीओडी द्वारा व्यक्त किया जाता है ऑक्सी जैविक ऑक्सीजन मांग। क्योंकि जैविक क्यों कहते हैं? क्योंकि जीव की यहां पर बात होती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है, भारत में वर्षा कम होने का प्रमुख कारण है। भारत में जो वर्षा कम होती जा रही है उसका मुख्य कारण क्या है, ये आपको यहां पर बताना है। अनियंत्रित बाढ़, मृदा मृदा पृष्ठ बाष्पन, वन विनाश या फिर भूस्खलन। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो भारत में जो वर्षा कम होने का मुख्य कारण क्या है? तो वह हो जाता है वनों का विनाश। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। आगे बढ़ते हैं, ये तो इजी क्वेश्चन था। यहां रखा है सीसा है, सीसा कौन है? ये बहुत important question है और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है। सीसा है, सीसा क्या है? जल प्रदूषक, मृदा प्रदूषक, वायु प्रदूषक या फिर अपना हो जाता है रेडियोधर्मी प्रदूषक। राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो जो सीसा है, सीसा को क्या कहते हैं? भी लेड भी कहा जाता है, है ना। तो सीसा या लेड कैसा प्रदूषक होता है? यह होता है वायु प्रदूषक। कैसा होता है? वायु प्रदूषक होता है, मृदा प्रदूषक की ओर ना जाइएगा, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C, very very important. Next बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। विश्व का मुख्य वायु प्रदूषक है। जो विश्व का मुख्य, मुख्य की बात कर रहा है, ध्यान से देखना, बुक विश्व का जो मुख्य वायु प्रदूषक होता है वह कौन सा होता है? सीओ, कार्बन मोनोऑक्साइड।
CO2 carbon dioxide, N2 nitrogen या सल्फर। राइट आंसर हमारा क्या होगा? विश्व का मुख्य वायु प्रदूषक की बात कर रहा है, मुख्य कौन सा होगा? CO carbon monoxide. Right answer होगा ऑप्शन नंबर ए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, प्रदूषण से संबंधित, ठीक है, यूनिट भी प्रदूषण से है, तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से जल प्रदूषक का कौन सा सूचक नहीं है? तो जल प्रदूषण का कौन सा सूचक नहीं है वही आपको बताना है, ठीक है। तो पहला दे रखा है ब्लड वर्म, फिर स्टोन फ्लाई, सीवेज फंगस, फिर दे रखा है स्लज वर्म। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? देखो वर्म दे रखा है, बम वर्म दे रखा है, तो ये तो नहीं होंगे, ये तो सूचित करते होंगे। अब यहां पर दो यहां पर दे रखे हैं, पहला दे रखा है स्टोन फ्लाई, फिर दे रखा है सीवेज फंगस। तो यहां पर कौन सा हो जाएगा जो जल प्रदूषण का कौन सा सूचक नहीं हो जाता है? तो वो हो जाता है सीवेज फंगस। कौन सा? सीवेज फंगस हो जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये एक क्वेश्चन यहां पर याद करने को आपको देखने को मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड किसके मिलकर प्रदूषण बन जाता है? जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो किससे मिलकर प्रदूषण बन जाता है, ये आपको यहां पर बताना है। हीमोग्लोबिन, ऑक्सीजन, ग्लूकोज या फिर यूरिया। तो सीओ किससे मिलकर प्रदूषक बन जाता है? तो वह बन जाता है ऑक्सीजन से मिलकर। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B. Very important question है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, फ्लोराइड प्रदूषण प्रभावित करता है। जो फ्लोराइड प्रदूषण है वो किसको प्रभावित करता है ये आपको बताना है। दांतों को, हृदय को, मस्तिष्क को या फिर गुर्दे को। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो जो फ्लोराइड होता है, यह प्रदूषण है, वो किसको प्रभावित करेगा? ये करेगा दांतों को। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, जल क्रांति होती है चिकनी मिट्टी में, दोमट मिट्टी में, बजरी में या फिर बालू मिट्टी में। देखिएगा बहुत important question है। जल क्रांति किसमें होती है? तो वह होती है चिकनी मिट्टी में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, कश्मीर की जो डल झील है वो प्रदूषित होने का कारण है। कश्मीर की डल झील प्रदूषित होने का कारण क्या है आपको देखना है। औद्योगिक व्यर्थ, व्यर्थ ऊष्मा, घरेलू व्यर्थ या फिर पृष्ठ उठने से। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? औद्योगिक जो, जो, जो औद्योगिक जो होते हैं, उद्योग होते हैं, उनसे व्यर्थ निकलता है, उससे वहां तो उद्योग नहीं देखने को मिलते हैं ज्यादा, है ना। व्यर्थ ऊष्मा भी नहीं है, ना ही पृष्ठ उठने से होता है। किससे? घरेलू जो व्यर्थ सामान होता है, ठीक है, कूड़ा कचरा हो गया, ये डालते हैं तो उससे जो डल झील है वो क्या हो रही है, प्रदूषित होने का कारण हो जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, घरेलू व्यर्थ। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां देखा है प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया को धीमी करने की प्रक्रिया मुख्यतः किसके कारण होती है? यह भी important question है।
जो प्रकाश संश्लेषण है उसकी जो प्रक्रिया को धीमी करने की प्रक्रिया मुख्यतः किसके कारण होती है, ये आपको बताना है। पीएन, ओजोन, धुआं धूल, स्मोक या फिर हाइड्रोकार्बन। ये क्वेश्चन हमने देख रखा है, रिपीटेड क्वेश्चन है ये। तो कौन सा राइट होगा भाई? जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है धीमी किस कारण होती है? ये धुआं, धूल और स्मोक के कारण धीमी हो जाती है। Right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट रखा है ओजोन गैस को प्रदर्शित किया जाता है। जो ओजोन गैस है उसको किससे प्रभावित करते हैं? CO2, CO3, OZ या फिर OZO से। तो राइट आंसर क्या होगा? जो ओजोन गैस है, ओजोन गैस को प्रदर्शित करते हैं किससे? CO3 से। ठीक है, तो right answer option number B हो जाएगा। जो ओजोन लेयर है वो सबसे ज्यादा कहां पर है? वह हो जाती है मध्य मंडल में, मतलब मीजोस्फीयर में। आगे देखते हैं। नेक्स्ट दे रखा है पर्यावरण को सर्वाधिक बिगाड़ता है। कौन बिगाड़ता है? कृषि, पशुपालन, उद्योग धंधे या फिर परिवहन। तो राइट आंसर क्या होगा? जो पर्यावरण है उसको सर्वाधिक कौन बिगाड़ता है? तो वह बिगाड़ता है उद्योग धंधे। तो right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। जल की क्षारकता किसके कारण होती है? जो जल की क्षारकता होती है वह किसके कारण होती है, यह आपको बताना है। तो पहला दे रखा है अपना HCO3, Na plus, Ca plus plus, है ना भाई, हो जाता है कॉम्प्लेक्स जिसे कहते हैं, Cl minus. तो यहां पर बताइएगा कौन सा राइट होगा। जल की जो क्षारकता होती है वो किसके कारण होती है? ये हो जाती है अपने ऑप्शन नंबर ए के कारण HCO3। किसके? HCO3 मतलब हो जाता है बाइकार्बोनेट। आपको पता है ना किसके कारण? बाइकार्बोनेट के कारण जल की क्षारकता होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती? जो ऊर्जा का रूप होता है किसमें प्रदूषण की समस्या नहीं होती, ये आपको देखना है। कोयला, परमाणु, पेट्रोल या फिर सौर ऊर्जा। तो आपको पता है प्रदूषण की समस्या किसमें देखने को नहीं मिलती है? सौर ऊर्जा में देखने को नहीं मिलती है। तो right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। इनमें से बायोडिग्रेडेबल है, जो बायोडिग्रेडेबल है वह कौन है, ये आपको यहां पर बताना है। बायोडिग्रेडेबल तो मतलब बायोडिग्रेडेबल किस कहते किसे हैं, पहले ये भी हमें याद होना चाहिए, है ना। तो ये कहते हैं जीवाणु या फिर कवक, ठीक है, जीवाणु, कवक या फिर अन्य जीवों के द्वारा अगर कोई भी चीज विघटित हो जाती है, क्या हो जाती है? विघटित हो जाती है, है ना, पुनः जैसे कह सकते हैं कि जो जीवाणु कवक होते हैं वो क्या करते हैं, निर्जीव जीव को, मृत जीव को सड़ाकर, है ना, वो क्या कर देते हैं, ऊर्जा को मुक्त कर देते हैं। तो वही दे रखा है, जो चीज विघटित हो जाती है उसे क्या कहते हैं, बायोडिग्रेडेबल कहते हैं। तो यहां पर आपको देखना है कौन सी हो जाएगी बिल्कुल राइट, लोहे की कील, प्लास्टिक का मग, या फिर लेदर बेल्ट, या फिर हो जाता है सिल्वर फाइल। तो यहां पर देखना है कौन सा हो जाएगा राइट। तो सिल्वर फाइल भी नहीं होगा, इसे जीवाणु कवक वगैरह नहीं खा सकते, ना ही प्लास्टिक को, ठीक है, विघटित कर सकते हैं, और ना ही लोहे की कील को जो कि पुनः तैयार हो जाए। तो यहां पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लेदर बेल्ट, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, इसको वह विघटित कर देंगे कवक जीवाणु वगैरह, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य है? तो सबसे नगरीकृत राज्य कौन सा है वो आपको बताना है। महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा, तमिलनाडु। तो जिस राज्य में सबसे ज्यादा नगरीय जनसंख्या निवास करती है तो वह कौन सा हो जाएगा भाई? वह हो जाएगा गोवा, ठीक है। सर्वाधिक नगरीय राज्य कौन सा हो जाएगा? तो वह हो जाएगा गोवा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखा है कौन सा खरपतवार नासी है। जो खरपतवार जो होते हैं ना, फसलों को नष्ट, फसलों के अंद, जो अंदर जगह पे जगह पौधे जमाते हैं तो उसे खरपतवार कहते हैं। तो कौन सा खरपतवार नासी है वह आपको बताना है। यूरिया नहीं, ये तो वृद्धि करेगा, ठीक है। फिर देखा है नेक्स्ट देखिएगा आइसोप्रोट्यूरॉन, फिर देखा है मिलोथि, मैलाथियोन। जो मैलाथियोन नहीं होता, ये कीटनाशक होता है। क्या होता है? कीटनाशक, खरपतवार नाशी नहीं होता है। तो यहां पर जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आइसोप्रोट्यूरॉन, ठीक है। तो यहां पर जो ऑप्शन दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर आ चुका है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दिल्ली एवं मुंबई जैसे शहरों में प्रमुख वायु प्रदूषक है, तो वहां पर वायु प्रदूषक आपको क्या देखने को मिलता है? पहला हो जाता है ozone, CFC, hydrocarbon gas, CO carbon monoxide, carbon monoxide और सल्फर के ऑक्साइड, दोनों ए तथा सी। तो यहां पर आपको बताना है कौन सा राइट होगा, बी तथा सी, ठीक है। तो यहां पर देखिएगा दिल्ली और मुंबई जैसे शहरों में वायु प्रदूषक कौन सा है, तो वह हो जाता है बी, हाइड्रोकार्बन गैस और CO carbon monoxide, carbon monoxide और सल्फर डाइऑक्साइड, ये दोनों के दोनों क्या होंगे, बिल्कुल राइट हो जाएंगे। तो यहां पर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, बी और सी रहने वाला है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, हो जा भाई ऊपर बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारक कौन है यह आपको बताना है। भारी यातायात, पाप संगीत।
पाप संगीत, ठीक है। फिर देखा है निर्वाचन सभाएं या फिर जेट उड़ान, तो राइट आंसर कौन सा होगा ये आपको यहां पर देखना है। तो निम्नलिखित में से कौन अधिक, अधिकतम की बात कर रहा है, अधिक ध्वनि प्रदूषण का कारण है, तो वह कौन हो जाएगा? भारी यातायात होगा, जेट उड़ान भी नहीं होंगे, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अपना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि घातक कूड़े का सबसे प्रभावशाली प्रभाव होता है वायु प्रदूषण पर, धरती में पानी का प्रदूषण पर, या फिर लैंडफिल का ज्यादा प्रयोग, या हो जाता है डेबिटेट का खत्म होना। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? घातक कूड़े का सबसे प्रभावशाली प्रभाव देखने को मिलता है, तो वो किसमें देखने को मिलता है? धरती के पानी का प्रदूषण, है ना। घातक कूड़ा कहां होगा? धरती पर पड़ा हुआ, और जैसे ही पानी मिलेगा उसमें तो क्या हो जाएगा? वह प्रदूषण को बढ़ावा मिलेगा, ठीक है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर अपना बी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, लाउड स्पीकर कारण है, जो लाउड स्पीकर है वह कारण है किसका? वायु प्रदूषण का, ध्वनि प्रदूषण का, जल प्रदूषण का, या फिर मृदा प्रदूषण का। तो ये तो बिल्कुल इजी है, किसका हो जाएगा भाई? ध्वनि प्रदूषण का। आगे देखते हैं, नेक्स्ट रखा है डिटर्जेंट कारण है। डिटर्जेंट के कारण क्या होता है? वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा? जल प्रदूषण। यह भी इजी था। नेक्स्ट बढ़ते हैं, किसी प्रदूषित सरोवर में प्रदूषण का माप है कि कोई भी प्रदूषित सरोवर, सरोवर मतलब झील कह सकते हैं, ठीक है, सरोवर तालाब कर लीजिएगा, ठीक है, मतलब तालाब। तो कोई भी तालाब है उसमें प्रदूषण का माप आप कैसे कर सकते हो? मेढक की संख्या द्वारा, या फिर हो जाता है डेफनिया द्वारा, आर्टीमिया द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हमारा क्या होगा? किसी प्रदूषित सरोवर में प्रदूषण का माप कैसे निकालते हैं? मेढकों की संख्या के द्वारा। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा अपने ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है प्लास्टिक का प्रयोग होता है। जो प्लास्टिक है उसका प्रयोग कहां होता है? एयर कंडीशनर में, उपभोग सामग्री में, सब्जियों को ताजा रखने में, इनमें से कोई नहीं। जो प्लास्टिक होती है उसका प्रयोग कहां होता है? एयर कंडीशनर में बिल्कुल नहीं, सब्जियों को ताजा रखने में भी नहीं होता है, उपभोग सामग्री को रखने में होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अपशिष्ट को जलाकर नष्ट करना क्या कहलाता है? रेडियोधर्मी, भस्म कर देना, दूषित करना, या फिर अभ्यारण्य। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? अपशिष्ट को जलाकर नष्ट करना क्या कहलाएगा? भस्म कर देना। Right answer option number B हो जाएगा।
नेक्स्ट बढ़ते हैं, देखा है निम्नलिखित में से कौन सा वाहनों के लिए सबसे कम प्रदूषण फैलाने वाला ईंधन है? निम्नलिखित में से कौन सा वाहनों के लिए सबसे कम प्रदूषण फैलाने वाला, कौन सा सबसे कम प्रदूषण फैलाने वाला जो ईंधन है वो कौन सा है? डीजल, पेट्रोल, तरलीकृत पेट्रोलियम गैस या फिर संपीड़ित प्राकृतिक गैस। तो राइट आंसर यहां पर कौन सा हो जाएगा? बस चार ऑप्शन में आपको देखना है कि कम प्रदूषण फैलाने वाला कौन सा हो जाएगा, तो वह हो जाएगा संपीड़ित प्राकृतिक गैस। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट रखा है अम्ल वर्षा का पीएच मान है। बुक में गलत दे रखा है यहां पर, ठीक है। तो जो अम्ल वर्षा का पीएच मान होता है वो कितना होता है? सात से अधिक, सात से कम, या फिर 5.5 से अधिक, या 5.5 के बराबर। तो कौन सा राइट होगा? अम्ल वर्षा का जो पीएच मान होता है वह होता है सात से कम तथा 5.5 से अधिक, तो कह सकते हैं सात से कम, ठीक है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, और 5.5 से अधिक भी राइट होगा, क्योंकि पहले कौन सा देखा है? ऑप्शन नंबर बी दे रखा है, तो कहां जाएंगे? ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट रखा है निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक प्रदूषक है? द्वितीयक प्रदूषक किसे कहते हैं? जो डायरेक्टली प्रदूषक ना हो, ठीक है, किसी के माध्यम से ही प्रदूषण फैलाए। तो यहां पर देखते हैं sulphur dioxide, peroxy acetate nitrate, या अपना हो जाता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड या कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ। तो आपको पता है द्वितीयक प्रदूषक कौन सा हो जाएगा, तो अपना हो जाएगा सीओ, कार्बन मोनोऑक्साइड, क्योंकि ये ऑक्सीजन से क्रिया करके क्या करता है, प्रदूषण फैलाता है, तो इसलिए इसे क्या कहेंगे, द्वितीयक प्रदूषण कहेंगे। तो right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, कंपोस्ट है। कंपोस्ट क्या है? एक रोग, बैक्टीरिया, अवशिष्ट प्रबंधन का तरीका या फिर पौधा। तो राइट आंसर क्या होगा? कंपोस्ट क्या है? एक अवशिष्ट प्रबंधन का तरीका हो जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक क्षेत्रीय पर्यावरण समस्या है? क्षेत्रीय पर्यावरण समस्या कौन सी है यह आपको बताना है। ओजोन क्षरण, जलवायु परिवर्तन, जीवाश्म ईंधन जलाना या मरुस्थलीकरण। तो ध्यान रखना है कौन सी क्षेत्रीय पर्यावरण समस्या कौन सी है, तो वह कौन सी होगी? वह हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, मरुस्थलीकरण, क्योंकि यह क्या है, अपने आप में एक क्षेत्र है और इसकी पर्यावरण समस्या क्या है कि यह मरुस्थल है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है ऑडिट के अलावा खतरनाक कचरा प्रबंधन की अन्य प्रबंध रणनीति में यह शामिल है। क्या शामिल है यह आपको यहां पर बताना है। पहला जीवन चक्र विश्लेषण, आयतन घटन, या दे रखा है पुनर्चक्र एवं पुनरुपयोग, पुनर्चक्रण और पुनरुपयोग, या फिर ये सभी। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? ऑडिट के अलावा खतरनाक कचरा प्रबंधन की अन्य प्रबंधन रणनीति में यह शामिल होता है। तो वह शामिल क्या होते हैं? सभी शामिल होते हैं। जीवन चक्र विश्लेषण भी होता है, आयतन घटन भी होता है, और पुनर्चक्र और पुनर्योग, पुनर्प्रयोग भी होता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है भोपाल दुर्घटना में डैश गैस लीक हुई थी। वेरी important question है। जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, कहां? भोपाल कहां पर है? मध्य प्रदेश में, एमपी में, है ना। और कब हुई थी ये गैस त्रासदी? तो ये हुई थी आ, गैस हुई थी ना, छोरा सी। हाँ छोरा क्या बोल रहा है भाई? छोरा ध्यान से सुन, सी की आवाज आ रही है, है ना। तो उन्नीस सौ चौरासी, चौरासी को क्या पढ़ोगे आप? छोरासी, है ना, चौरासी पढ़ोगे तो चौरासी, छोरासी, छोरा सी, सी की आवाज आ रही है, है ना। सी की आवाज क्यों आएगी? गैस जब लीक होगी, ठीक है। तो इस प्रकार से उन्नीस सौ चौरासी में क्या हुई थी? भोपाल गैस दुर्घटना हुई थी। पूछ सकता है कि कब हुई थी, तो ये याद आपको याद हो जाएगा कि सी की आवाज कौन देगा? गैस लीक होगी तो, ठीक है। तो छोरा सी, तो उन्नीस सौ चौरासी में मध्य प्रदेश में भोपाल गैस दुर्घटना जो हुई थी उसमें कौन सी गैस लीक हुई थी आपको बताना है। पोटेशियम आइसो, पोटेशियम आइसो थायोसाइनेट, या फिर अपना होता है सोडियम आइसोथाइसोसाइनेट, या फिर एथिल आइसोसाइनेट, या मिथाइल आइसोसाइनेट। राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो भोपाल गैस दुर्घटना जो हुई थी उसमें गैस लीक हुई थी मिथाइल आइसोसाइनेट। कौन सी हुई थी भाई? मिथाइल आइसोसाइनेट हुई थी। Right answer option number D होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। यहां रखा है दिन के समय हरे पौधे क्या अवशोषित करते हैं? O2, CO2 या CO, या फिर अपना हो जाता है N2। तो आपको पता है जब दिन होता है तो उस समय क्या होता है? CO2 ली जाती है, है ना। कौन सी? CO2 ली जाती है प्लस सिक्स CO2 होगा ना, सिक्स CO2 और बारह एच टू ओ, और जल ग्रहण किया जाता है। बनता क्या है? प्रकाश संश्लेषण पर हरिम, पर्णहरिम की उपस्थिति में। ध्यान रखना, प्रकाश संश्लेषण, यहां पर प्रकाश संश्लेषण और पर्णहरिम की उपस्थिति में क्या बनता है? सी सिक्स, सिक्स होगा, सिक्स, सी सिक्स एच बारह और ओ सिक्स, ठीक है। सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स ग्लूकोज बनता है, प्लस सिक्स सीओ टू क्या होती है? रिलीज होती है, और क्या बनता है? सिक्स एच टू ओ क्या होता है? जल भी रिलीज होता है और ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है।
तो यहाँ पर जो हो जाएगा, सॉरी O2 होगा, O2, O2 release होती है दिन में, ठीक है, रात में CO2 होती है, सॉरी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिक्स O2 होगी, ठीक है। O2 क्या होती है, रिलीज होती है। तो यहाँ अवशोषित कौन सी हो रही है, आप देख सकते हो कौन सी अवशोषित हो रही है भाई, यहाँ पर अवशोषित जो हो रही है वो हो रही है CO, ठीक है, सॉरी CO2, कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं होगी, कार्बन डाइऑक्साइड होगी, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा CO2, ठीक है। आगे देखते हैं, यहां रखा है निम्नलिखित में से कौन सा वाहनों के लिए सबसे कम प्रदूषण फैलाने वाला ईंधन है। तो वाहनों के द्वारा बताना है सबसे कम प्रदूषण फैलाने वाला ईंधन कौन सा हो जाएगा, डीजल, पेट्रोल, एलपीजी या फिर सीएनजी। तो राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो राइट आंसर हो जाएगा सीएनजी की फुल फॉर्म क्या है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। इसका जो मुख्य घटक होता है वो कौन सा होता है, मुख्य घटक होता है मीथेन। कौन सा, मीथेन। एलपीजी का मुख्य घटक कौन सा होता है, ब्यूटेन, ठीक है। दोनों की दोनों आपको याद होने चाहिए, लिक्विड पेट्रोलियम गैस। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है नाभिकीय प्रदूषण होता है। जो नाभिकीय प्रदूषण होता है वो कैसा होता है आपको बताना है। अम्लीय वर्षा के कारण, उर्वरकों के कारण, रेडियो धर्म रेडियो एक्टिवता के किरणों के किरणों से, या फिर औद्योगिक अवशिष्ट से। तो राइट आंसर क्या होगा, जो नाभिकीय प्रदूषण होता है वह कैसे होता है, तो वह होता है रेडियो एक्टिव किरणों से। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अपना, ये जी चाहिए तो। नेक्स्ट बढ़ते हैं, ऑटोमोबाइल, जो ऑटोमोबाइल वगैरह यूज करते हो आप, ठीक है, एग्जॉस्टो से आ, में सॉरी में सीसा अधिकतर उत्सर्जित होता है। क्या उत्सर्जित होता है सीसे से, ये आपको बताना है। पहला दे रखा है टेट्रा एल्किल सीसा, सॉरी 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 यहां पर कुछ अलग दे रखा है, अधिकतर उत्सर्जित होता है। अच्छा हाँ जी, ऑटोमोबाइल जो होती है उसके एग्जॉस्टो से, जो एग्जॉस्ट होते हैं उससे सीसा अधिकतर उत्सर्जित होता है। कौन सा सीसा जो होता है वो उत्सर्जित होता है, ये पूछ रखा है यहां पर प्रदूषण के रूप में, ठीक है। तो पहला हो जाता है टेट्रा एल्किल सीसा, या फिर धात्विक सीसा, या हो जाता है लेड सल्फाइड, या हो जाता है लेड ब्रोमोक्लोराइड। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, बहुत important question है भाई। तो वह हो जाता है लेड सल्फाइड, ठीक, कौन सा होता है, लेड सल्फाइड उत्सर्जित होता है वायु प्रदूषण, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यह वायु प्रदूषण का घोतक है। तो वायु प्रदूषण का घोतक कौन है आपको बताना है, खरगोश, गिलहरी, लाइकेन या फिर ये सभी। तो भाई खरगोश तो नहीं है, है ना, ना ही गिलहरी है, ये तो भाई संतुलन बनाए रखते हैं। और जो लाइकेन है वो क्या है, ये एक वायु प्रदूषण पौधा हो जाता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लाइकेन कवक है, सॉरी।
है ना। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट दे रखा है अपना खुदाई या फिर जो माइनिंग होती है उसका परिणाम है। खुदाई तथा माइनिंग का परिणाम क्या देखने को मिलते हैं? ध्वनि प्रदूषण होता है, वायु प्रदूषण होता है, जल प्रदूषण होता है, या फिर ये सभी। तो जब खुदाई करते हैं, माइनिंग करते हैं, तो क्या देखने को मिलता है भाई? ध्वनि प्रदूषण होगा खुदाई करेंगे तो मशीनों से, वायु प्रदूषण होगा, धूल वगैरह उड़ेगी, जल प्रदूषण होगा जब खुदाई हो जाएगी और वगैरह नीचे जब दू, दूसरे जल डायरेक्ट पहुंचेगा तो क्या होने वाला है? जल प्रदूषण भी देखने को मिलने वाला है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी हो जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखा है यह औद्योगिक सह उत्पाद है। तो औद्योगिक सह उत्पाद आपको बताना है जो औद्योगिक के द्वारा उत्पाद किया जाता है, है ना, मतलब डायरेक्ट उत्पाद नहीं होता है, उसे किसी ना किसी के द्वारा उत्पाद किया जाता है मिलाकर, तो वह कहलाता है सह उत्पाद। तो यहां पर बताना यह औद्योगिक सह उत्पाद है। रेड मड की बात करते हैं, ये पुनः खुद ब खुद होता है ये अपने आप में, और गंधक पाउडर भी क्या है, गंधक से ही प्राप्त किया जाता है। और बात करते हैं फ्लाई एश जो होता है वो डायरेक्टली नहीं मिलता, ठीक है, ये मिलाकर बनाया जाता है, ठीक है, इसे कहते हैं सह उत्पाद। मतलब एक चीज ना हो, दो तीन चीजों से, दो या दो से अधिक चीजों से मिलकर अगर कोई इसी चीज को बनाते हैं तो उसे क्या कहते हैं, सह उत्पाद कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है आजकल फ्लाई एश का प्रयोग हो रहा है। देखो यहां पर आ गया फ्लाई एश और फ्लाई एश। आजकल फ्लाई एश का प्रयोग हो रहा है कहां पर? दवा उद्योग में, सीमेंट उद्योग में, गड्ढे पाटने में, या फिर ये सभी में। तो आजकल जो फ्लाई एश है, सह उत्पाद जो है, उसका प्रयोग किसमें देखने को मिल रहा है? सीमेंट उद्योग में देखने को मिल रहा है। तो right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट रखा है निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण का प्रमुख कारक है? तो निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषण का प्रमुख कारण है आपको बताना है। स्मोक, पीएन, औद्योगिक कचरा या फिर सीबेज। तो निम्नलिखित में से जल प्रदूषण का प्रमुख कारण कौन सा हो जाएगा? तो वह हो जाएगा औद्योगिक कचरा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां रखा है अपक्षय का मुख्य अभिकर्ता है। जो अपक्षय है उसका मुख्य अभिकर्ता क्या है ये आपको बताना है। तो देखिएगा राइट आंसर क्या होगा। पहला देखा है नदी, सागर, हवा या फिर ताप। तो अपक्षय है क्या? जो अपक्षय है, अपक्षय कहते किसे हैं? ठीक है, अपक्षय कहते हैं चट्टानों का टूटना फूटना, ठीक है, ये अपक्षय कहलाता है। अपरदन, तो इस प्रकार के जो क्रियाएं होती हैं वो क्या होती हैं? अपरदन कहलाती हैं। अब पूछ रखा है इसका जो मुख्य कारण होता है, मुख्य अभिकर्ता है वो कौन है? क्या नदी है, सागर है, हवा है या फिर ताप है? तो एक बात बताइएगा, नदियां कब बहेंगी? जब ताप बढ़ेगा, है ना।
स्थिति कुछ इधर उधर होगी, गुरुत्वाकर्षण परिवर्तन होंगे तभी तो होता है, तो नदी तो नहीं होगी, ना ही सागर होगा ना ही हवा, किससे? ताप से। क्योंकि जो मुख्य अभिकर्ता है वो क्या है? ताप ही है, है ना। ताप से क्या हो जाता है? वायु में जल उड़ता है, है ना। उसके बाद गुरुत्वाकर्षण में स्थिति परिवर्तन होती है, गुरुत्वाकर्षण में क्या होती है? स्थिति परिवर्तन होती है। कहीं वेट ज्यादा होता है, कहीं वेट कम होता है। जहां पर वेट कम होता है वहीं जाकर क्या होता है? ताप बढ़ता है। और इधर का जो इधर ताप बढ़ता है ना, जहां पर गुरुत्वाकर्षण कम होता है वहां का ताप कम हो जाता है, यहां का ताप क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। जैसे ही ताप बढ़ता है तो यहां पर क्या जाते हैं? बादल बरस जाते हैं, और दोनों का जो ताप संतुलन होता है वो क्या होता है? बराबर हो जाता है और बारिश रुक जाती है, है ना। तो वही हो जाता है। अपचय का मुख्य अभिकर्ता कौन है? ताप है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट बढ़ते हैं। ई आई ए का मतलब है पारिस्थितिक इंडियन एसोसिएशन, पर्यावरण इंडियन एसोसिएशन, पारिस्थितिक प्रभाव अधिनियम या फिर पर्यावरण प्रभाव आकलन। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो यह हो जाएगा environmental impact assessment, environmental impact assessment, ठीक है। इसका मतलब है, फुल फॉर्म है इसकी। तो जो इसका हिंदी मतलब हो जाएगा वो हो जाएगा पारिस्थितिक प्रभाव अधिनियम। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इंपॉर्टेंट है, इसको देख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखने को मिल सकता है, ठीक है। और इसकी इंग्लिश में भी फुल फॉर्म याद कर लेना, लिख लेना चाहें, ठीक है। तो इसका हो जाता है environment इंपैक्ट असेसमेंट। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखा है भूस्खलन से सर्वाधिक प्रभावित राज्य है। भूस्खलन से आपको बताना है सर्वाधिक प्रभावित राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, असम या फिर उत्तराखंड। तो भूस्खलन कहां देखने को मिलेगा? जहां पर पर्वत ज्यादा होंगे। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? उत्तराखंड। तो राज्य है वो भूस्खलन से सर्वाधिक प्रभावित राज्य है। आगे बढ़ते हैं। रखा है सबसे अधिक प्रदूषित नदी कौन सी है? जो सबसे अधिक प्रदूषित नदी है वह कौन सी है? तो आपको पता है सबसे ज्यादा लोग कहां जाते हैं भाई? राजधानी कौन सी है? दिल्ली, है ना। और दिल्ली के समीप से जो नदी गुजरती होगी वही क्या होगी? सबसे प्रदूषित होगी। तो कौन सी हो जाएगी भाई? बह रहने वाली अपनी यमुना, ठीक है, जो यमुनोत्री हिमनद से निकलती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है कि ग्रीन हाउस प्रभाव निम्नलिखित से संबंधित है। जो ग्रीन हाउस प्रभाव है वो किससे संबंधित है आपको बताना है। घर के घर में हरे पेड़ से, घास के मैदान से, भूतापन से या फिर देश में हरियाली से। तो ग्रीन हाउस प्रभाव किससे है? ये भूतापन से है। किससे? भूतापन से। क्योंकि जो पृथ्वी का जो ताप बने रहता है, है ना, पृथ्वी का ताप जो है वो बने रहता है, क्योंकि क्षोभ मंडल है उसके नीचे क्या होता है, है ना, जो क्षोभ मंडल में हम रहते हैं इसका ही ताप क्या होता है? ताप होता है। ज्यादा ताप कहां देखने को मिलता है? क्षोभ मंडल में, ठीक है, क्योंकि ग्रीन हाउस प्रभाव किसे कहते हैं? इसी को कहते हैं, ठीक है, क्षोभ मंडल के अंतर्गत देखने को मिलता है। उसके जैसे ही ऊपर आप बढ़ते जाओगे, है ना, जैसे ही ऊपर बढ़ते जाओगे तापमान में क्या होती रहेगी? कमी होती रहेगी, है ना। जैसे कि आपने देखा है कि माउंट एवरेस्ट है, जैसे ही ऊपर चढ़ते रहोगे ठंड में वृद्धि होती रहेगी और बर्फ भी आपको कोई क्या है, को ज्यादा देखने को मिलती है। अगर आपने माउंट एवरेस्ट के कुछ लोग देखे होंगे, है ना, तो आप समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हाँ, यहां पर हमारे 50 क्वेश्चन जो होते हैं भी कंप्लीट हो चुके हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोकना है सभी के लिए, ठीक है। और वीडियो को क्या करना है भाई, शेयर कर देना है। शेयर तो करना ही करना है, दबाकर ठोकना है सभी के लिए, ठीक है। और बेल आइकन को प्रेस कर दो जो कि नोटिफिकेशन आपके घर पे जाके गिरे, ठीक है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।